Mad Max film की कहानी आज की नहीं बलकि कई हजार पहले होने वाली कालपनिक कहानी पर बेस्ट है Atomic War के बाद दुनिया बरबाद हो चुकी है War के बाद चारों और नजर आ रही है जिन्दा बचे चंद लोग जो Atomic कणों की वज़स से ऐसी बीमारी के गिरफ्ट में आ चुके है जिससे बचना नामुम्किन है जमीन बंजर हो चुकी है पेड़ पौधे फूल दूर दूर तक नजर नहीं आते हाल यहा है कि पीने का पानी भी किसी के पास बचा नहीं है War के बाद इंसानों का रूप बदल चुका है और अब उनकी जिन्दगी लगभग खत्म होने के कगार पर है जिन्दा रहने के लिए कुछ भी खाकर गुजारा किया जा रहा है लेकिन समस्या पानी की है जो एक आमरन जौत के पास है इस जौत के पास ही पानी है जो इन जिन्दा बचे इंसानों के लिए सबसे ज्यादा कीमती है जिन्दा बचे लोगों ने जौत को भगवान मान लिया है और उन्हें सिर्फ जौत से ही मुक्ती मिल सकती है जौत अब किसी शैतान से कम नहीं है, पानी की चाह में जिन्दा रहे गए लोग उसके एक इशारे पर कुछ भी करने को तयार रहते हैं अगर जौत इशारा करे तो यहां बचे लोग किसी की भी जान ले सकते हैं और अपनी जान देने को भी तयार रहते हैं, जौत के इस आंतक और उससे लोगों को मुक्ती देने के लिए फ्यूरोशिया चार्लीस थेरॉन अपनी जान की बाजी लगा कर जौत के खिलाफ जंग का बिगुल बजाती है इस जंग में मैक्स टॉम हार्डी उसके साथ है तीन दी में नजर आएगा जौत के रोल में यूग और चार्लीस थेरान का जवाब नहीं अडवेंचर और आक्शन लवर्स के यह मूवी बेस्ट है